प्वाइव सेवन फोर जश्याद है आपके घर बच्चे का जन्म हुआ है लड़ू पाल जी की सेवा है तो इसमें बस एक ही मंत्र आप दिमाग में रखी है आपको सेवा करनी नहीं है लेकिन ठाकुर की सेवा होनी है घर में या तो कोई क्वारी बिटिया हो उसको भिट नहीं लगती है उससे आप सेवा करा सकते हैं या आपकी कोई शादी शुदा बेहन या लड़की हो उसको बुला लीजिए उससे सेवा करा लीजिए कोई मासी जी हों भुगा जी हों उनसे सेवा करा लीजिए और कुछ हो कोई आपका वैशनव परचित हो वो रोज आ जाए वो सेवा कर जाए इतना सब न हो पाए तो अपने ठाकुर जी को किसी वैशनव के घर पदरा दीजिए वो वहाँ उनकी सेवा करते रहेंगे आप ए समझे है दस बारे देन ठाकुर जी आउटिंग पर गए हूँ है घूमने वो दूसरे वैशनव के घर आएंगे वहाँ प्रशाद पाएंगे उनकी सेवा होगी जब आपके घर शुद्धी हो जाए तब आप ठाकुर जी को ले आईए और उनका पंचामर्द सेशनान करा के दुबारा से अपने घर सेवा करिए ठाकुर जी को न तो भुखा रखना है न सेवा बंद होनी है आपने नहीं करनी है भिट आपको लगी है ना कि ठाकुर जी की रोटी पानी बंद होनी है आरती बंद होनी है बस मोटा मोटी इसको समझ के जैसे भी आपको अनकूलता हो वैसे कर लीजिए जैसी रादे